हेलो गाइज मेरे चैनल में आपका स्वागत है आज की रेस्पी है मेरी चटपटी मसालेदा अर्वी की सबजी गाइज अगर आपको मेरी रेस्पी पसंदाती है तो प्लीज लाइक से और सबस्ट्राइब जरूर करें और बैल आकल को जरूर दमाएं तो चलिए रेस्पी गाइज यह मैंने आधा किलो के करीब अर्वी ली है अब इन्हें पानी से अच्छी तरह वाश कर देंगे अब वाश के विए अर्वी को हम कूकर में डाल देंगे अब इसमें डेर्व ग्लास के करीब पानी डालेंगे ज्यादा पानी नहीं टालना है अब कूकर के ढकन को बंद करके गैस फ्लेम पे चढ़ाके दो सीटी लगा लेंगे गाइस यह देखे मेरी अर्वी गल चुकी है अब इससे हम छिल देंगे यह अर्वी मेरी छिल चुकी है अब इससे हम गुल गुल काट लेंगे अर्वी को अब दो प्याज को मैंने लंबे आखार में काट लिया है अब कड़ाई में दो बरी चमच और डालेंगे अब हम इसमें डालेंगे एक चमच जीड़ा वन टीस्पून के करीब अद्रक का पेस्ट और इसे हिला देंगे अब इसमें हम डालेंगे अपने कटेवी प्याज कटी हुई हरी मिर्च अब प्याज को हलका फ्राई करेंगे प्याज को जदा लाल नहीं करना है हलका गोल्डेन होने तक पकाना है नमक स्वादान साथ हाफ टेस्पून धनिया पॉडर हाफ टेस्पून हल्दी पॉडर हाफ टेस्पून लाल मिच पॉडर अब इन सभी चीजों को मैंने डाल दिया अब अच्छे से चला लेंगे इसे अब इसमें हम डालेंगे ओगली और कट्यू ही और भी अब इन्हें हम अच्छे से मिला लेंगे और एक मिट तक भूनेंगे अब इसमें हाफ निम्बो का रस डालेंगे अब इसमें हरी कटी हुई धनिया बत्ती डालेंगे इससे इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है और इन्हें हलके हाथों से अच्छा से मिला लेंगे तो प्लीज लाइक से और सब्सक्राब जाओ करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो के नोटिफिकेस न आप तक पहुंच सकें थैंक्यू प्लीज ढू झार लेंगे झार बहुंच सके जड़ झार टीजान करेंगे